ऑलमोस्ट सात साल का इंतजार और ये गेम cyberpunk 2077 फाइनली हमारे हाथ में है। मैंने इस गेम को पाँच घंटे खेलने के बाद इसके बारे में ऐसी पांच यूनिक बातें ढूंढ के निकाली हैं जो मैं तुम लोगों के साथ शेयर करूंगा ठीक इस अनबॉक्सिंग सेगमेंट के बाद। सबसे पहले आप लोग इसका एमआरपी देख लो जो कि है थ्री ट्रिपल नाइन यानी कि चार हजार रुपए। बट ऑब्वियसली पुनीत भैया से ये आपको काफी अच्छे डिस्काउंट पर मिल जाएगी। पुनीत भैया की शॉप है पालिका बाजार के अंदर, shop number two electronics palace के नाम से। उनका कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर उनको कॉल करो और उनसे घर पर ही डिलीवर करवा सकते हो बहुत ही थोड़े से चार्जेस में। प्लीज कोविड सिचुएशन में कहीं पर जाना मत और पालिका जैसी भीड़ भाड़ वाली मार्केट में तो बिल्कुल भी मत जाना, ठीक है। पेगी की तरफ से 18 रेटिंग है इसकी। एंड यहाँ पर left hand side top corner पर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर लिखा हुआ है over 200 awards. Then top right hand side corner पर आपको बॉक्स के कंटेंट्स क्या क्या हैं वो लिखे हुए दिख जाते हैं। एंड then back side पर गेम के अंदर के कुछ सीन्स देखने को मिल जाएंगे। एंड एक कोट लिखा हुआ है नाइट सिटी चेंजेस एवरीबडी। और वैसे नाइट सिटी वो फिक्शनल जगह है जिसके अंदर गेम की पूरी सेटिंग करी गई है। गेम के कुछ फीचर्स यहाँ पर मेंशन आपको दिख जाएंगे। सो फाइनली इस बॉक्स को स्लाइड करके निकाल लेते हैं एंड then देखते हैं क्या क्या कंटेंट्स हैं अंदर। ओके, तो ये वो पोस्ट कार्ड्स हैं जिसके बारे में लिखा हुआ था बॉक्स के ऊपर भी, और इसके ऊपर बहुत अच्छा सा रिबन टाइप का पेपर लगा हुआ है। एंड then back side पे ये एक पोस्ट कार्ड की तरह है। उसके बाद आपको ये गेम मैप मिल जाता है जिसको दिखाने के लिए मेरा ये जो फ्रेम है वो कम पड़ जाएगा, तो मैं आपको इसके ऊपर एक और बी रोल ऐड करके दिखा दूंगा। एंड then finally हमें ये वर्ल्ड कंपेंडियम मिल जाएगा, मतलब कि इस वर्ल्ड के अंदर नाइट सिटी के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी वो सब इसके अंदर मेंशन्ड है, सो that आप थोड़ा सा प्रिपेयर होकर इस गेम के अंदर एंटर करो। तो खैर इन सबको भी अब साइड रख देते हैं एंड देखते हैं हमारी डिस्क को। और यहाँ पर आपको वेलकम टू नाइट सिटी का एक वेलकम नोट मिल जाता है। उसके बाद ये रहे स्टिकर्स, ओ भाई अमेजिंग लग रहे हैं यार ये, बहुत सही। एंड इस वाले पैम्पलेट में आपको बताया हुआ है कि आपको डिजिटल कंटेंट कैसे एक्सेस करना है। ये बीच में एक अलग से लीफलेट है। एंड आप देख सकते हो गाइस कि ये दोनों बिल्कुल डिट्टो सेम दिखती हैं, सिर्फ यही फर्क है इसके अंदर कि यहाँ पर लिखा हुआ है डेटा डिस्क और ये है एक प्ले डिस्क, मतलब कि जब आपको गेम इंस्टॉल करनी है तो इसकी मदद से होगी। एंड उसके बाद गेम खेलते टाइम ये वाली डिस्क आपकी playstation 4 के अंदर डली हुई होनी चाहिए, अदरवाइज आप गेम को नहीं खेल पाओगे। एंड येस, ये जो कवर आर्ट है पीछे डिफरेंट है, एंड बस डिफरेंस यही है कि यहाँ पर जो है वो फीमेल करेक्टर बना हुआ है एंड इस साइड पर मेल करेक्टर बना हुआ है। तो अब बढ़ते हैं उस review की तरफ। फर्स्ट ऑफ ऑल ग्लिचेस, इस गेम के अंदर भर भर के ग्लिचेस हैं और ये बात अभी तक पूरे इंटरनेट को पता है। फिर ये बात यूनिक कैसे हुई? Wait a minute, glitches actually make this game fun. And मैं कोई स्पॉयलर्स नहीं दे रहा, बट गेम में बहुत जल्दी एक काफी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर की डेथ भी हो जाती है। तो ऑब्वियसली ये गेम काफी इंटेंस है, बट इन इंटेंस मोमेंट्स के बीच में जब ये छोटे मोटे ग्लिचेस आते हैं ना, तो वो गेम के अंदर एक फन एलिमेंट भी लेकर आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल इस फुटेज के अंदर दो कैरेक्टर्स एक दूसरे के अंदर घुसे हुए हैं और जब भी आप किसी एनिमी को मार देते हो ना, तो ये पक्की बात है कि थोड़ी देर में ही वो या तो दीवार या फिर जमीन के अंदर धंस जाता है। एंड स्पेशली गाड़ी ड्राइव करते वक्त तो अगर आप किसी दूसरी गाड़ी को ठोकोगे ना, तो बीच में इतना ज्यादा गैप है, मतलब एक से डेढ़ फुट का गैप होता है, बट फिर भी हमारी गाड़ी दूसरी गाड़ी को ठोक देती है। ऑल्दो I know कि लोग इंटरनेट पर ये रैंट कर रहे हैं कि कंसोल वर्जन खासकर बेस मॉडल playstation 4 और बेस मॉडल xbox One के ऊपर तो ये गेम लिटरली क्रैश हो रही है। एटलीस्ट मैंने अभी तक अपनी PS4 Pro के अंदर इतना सीवियर कुछ भी नहीं फेस किया है। दूसरी चीज, मेरे पास एक PS4 Pro है एंड उसी के अंदर मैंने इसको प्ले किया है। बट आप लोगों को पता होगा कि PS4 Pro के अंदर ना ट्रू 4K take नहीं है, इसके अंदर नॉर्मल playstation 4 वाली गेम्स सिर्फ अपस्केल करी जाती है 4K resolution के अंदर। बट ऑनेस्टली बताऊं तो मुझे आज तक कभी भी ये चीज फील नहीं हुई है इन पर्सन। मतलब इसके अंदर कोई भी गेम खेलते वक्त मुझे आज तक ऐसा नहीं लगा कि ये गेम ट्रू 4K में नहीं चल रही है। बट फॉर सम रीजन पता नहीं क्यों cyberpunk 2077 के अंदर ये चीज मुझे फील हुई एंड मुझे लिटरली ऐसा लग रहा था कि अपने 4K HDR TV के अंदर मैं कोई 1080p वाली गेम चला रहा हूँ, जिसकी वजह से जो फुटेज है ना वो फट रही थी, पिक्सलेट हो रही थी, no doubt. I know game के अंदर एक फिल्म ग्रेन फिल्टर है जो कि बाय डिफॉल्ट स्विच ऑन है, तो माइंड you मैंने उसको भी ऑफ ऑन करके देखा, बट मुझे फिर भी क्वालिटी में ज्यादा फर्क नहीं लगा। ये शायद ऐसी पहली गेम होगी जो मुझे वाकई में PS4 Pro enhanced नहीं लग रही है। तीसरी चीज, वियर हेडफोन्स। मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता इस गेम को हेडफोन्स के बिना खेलने का, एंड उसका सिंपल सा रीजन ये है कि इसका जो बैकग्राउंड स्कोर है जो हर सीन और हर सिचुएशन के अकॉर्डिंग बदलता रहता है, वो आपके gameplay को इतना इमर्सिव बना देता है ना यार कि मैं क्या बताऊं तुम लोगों को।
Baby steps, V. Enemies watching. Enemy contact! I'm engaging! Come on, let's dance!
तो please headphones and in fact अच्छी क्वालिटी के हेडफोन्स पहनकर ही इस गेम को एंजॉय करना। चौथी चीज, इस गेम का मेले इज ओपी। मतलब तुम लोग सोच रहे होगे कि यार ओपी वर्ड जनरली हम किसी वेपन के साथ यूज करते हैं, खासकर गन्स के साथ, जैसे कि AWM is OP या फिर AKM is OP या स्कार इज ओपी। एंड ये चीज मैं इस गेम के मेले अटैक्स के लिए बोल सकता हूँ, मतलब पंचेस एंड ऑल। जब भी तुम लोगों के पास बुलेट्स खत्म हो जाए ना, चिंता मत करना, भागकर उस एनिमी के पास जाना और उसकी गुत्थी पे रख के दो चमाटे देना, भाई वहीं पे खत्म हो जाएगा। मैं सच बता रहा हूँ, दो तीन मैक्सिमम चार थप्पड़ों या घूसों के बाद ना हमारा एनिमी ढेर हो जाता है। एंड एनिमीज का तो क्या ही कहना, मैंने शुरू में भी तुम लोगों को बताया कि इतने ग्लिचेस है एनिमीज के बिहेवियर के अंदर कि वो तो थप्पड़ डिजर्व भी करते हैं वाकई में। पांचवी चीज, मुझे पता है इतनी सारी अच्छी अच्छी बातें सुनने के बाद तुम लोगों को लग रहा होगा कि ये गेम काफी फन और ईजी है। सरप्राइज सरप्राइज नहीं। In fact normal difficulty mode में भी ये गेम काफी चैलेंजिंग हो जाती है एंड खासकर कॉम्बैट सिचुएशन से निकलना, एस्केप कर पाना, चाहे फाइट लेकर या फिर स्टेल्थ मोड में, बहुत मुश्किल है एंड आपको मल्टीपल ट्राइज लगेंगे। But believe me, multiple tries लगने के बावजूद भी आपको गेम कभी भी बोरिंग फील नहीं होगी एंड बहुत मजा आएगा हर बार। जाने से पहले बस यही कहूंगा कि सात साल का जो वेट था इस गेम के लिए वो टोटली वर्थ it था एंड ये गेम अपने ढेर सारे ग्लिचेस एंड बग्स के बावजूद भी अपने चार हजार रुपए के प्राइस टैग को बिल्कुल जस्टिफाई करती है। एंड प्लीज इस गेम को एक बार जरूर ट्राई करना, चाहे किसी gaming कंसोल के ऊपर या फिर gaming लैपटॉप या gaming pc के ऊपर। आप डेफिनेटली निराश बिल्कुल भी नहीं होगे एंड बहुत ज्यादा एंजॉय करोगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आडियोस। यार बहुत देर हो गई, इंस्टाग्राम पर टाइम वेस्ट नहीं किया। चलो देखते हैं क्या पोस्ट डाली है लोगों ने। ये क्या भाई, PUBG mobile Indian version relaunch permission denied.
डैम। खैर पबजी जब आएगी आएगी, फिलहाल देखता हूँ मेरा भाई इंडियन सोल्जर वन क्या कर रहा है आजकल इंस्टाग्राम पे। ये क्या भाई, एक सेकंड, खुद के लिए दो डिस्क ले आया PS4 की। यार ये बड़ी गलत बात कर दी तूने। अभी रुक जा, तेरे को बताता हूँ मैं। आबरा का डाबरा, गिली गिली छू। <laughs>